जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सभी लोग? हम आशा करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual love222 में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं कि आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। डियर, आज हम इस रीडिंग में बात करेंगे वो आपको क्या बोलना चाहते हैं, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। हमने इसमें टू ऑप्शन दे रखे हैं, आप एक ऑप्शन चूज़ कर लीजिए, फिर आप अपनी रीडिंग देखिए। जय श्री कृष्णा। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual love222 में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं कि आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। डियर, जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि आप मेरी ज़िंदगी हो, आपके बिना रह नहीं सकते। ये आपके क्रश भी हो सकते हैं और ये आपके करंट पार्टनर भी हो सकते हैं और कुछ लोगों के पार्टनर से अभी नो कांटेक्ट चल रहा है। तो डियर, अगर आप उनके लिए भी देख रहे हैं तो उनकी भी यही इच्छा है कि वो आपसे ये बोलना चाहते हैं कि मैं आपको बहुत पसंद करता हूँ या बहुत पसंद करती हूँ। मेल फीमेल दोनों के लिए है, आप जो भी हो आप अपने हिसाब से रेजोनेट कर लीजिएगा, ठीक है। डियर, ये आपको बहुत पसंद करते हैं। आपका ड्रेसिंग सेंस, आपके बात करने का तरीका, आपके लोगों को समझने का तरीका इन्हें बहुत पसंद आता है। ये आपको बहुत पसंद करते हैं। जिनकी अभी उनके पार्टनर से बात हो रही है तो उनके पार्टनर और जिनके क्रश हैं उनके पार्टनर, उन लोगों को ये लगता है कि आप बहुत समझदार हो। आप इतने समझदार हो कि आप सामने वाले पर्सन की फीलिंग्स बहुत अच्छे से समझते हैं कि वो दुख में है कि खुशी में है कि तकलीफ़ में है, क्या है। आप लोगों का चेहरा देख करके उसकी फीलिंग्स समझ जाते हैं। आप इतने समझदार हैं। आपकी ये खूबी ही उन्हें बहुत पसंद है। आप हर किसी को समझते हैं। आप काफ़ी हेल्प करने वाले इंसान भी होंगे, ज़रूरतमंदों की मदद बहुत करते होंगे। किसी को ज़रूरत होती होगी तो आप उसे अपनी आवश्यकता अनुसार उसकी मदद ज़रूर करते होंगे। तो डियर, ये खूबी आपके पर्सन को बहुत पसंद है। ये फील करते हैं और ये बोलना चाहते हैं कि जितना आप समझते हो मुझे, उतना मुझे कोई कभी समझता नहीं है। इतना मुझे तो कभी मेरी फैमिली ने भी नहीं समझा है कि मुझे क्या पसंद है, मुझे क्या नहीं पसंद है, मुझे क्या खाने में पसंद है। हो सकता है कुछ लोगों को उनके पार्टनर के बारे में बहुत कुछ पता हो कि उन्हें क्या खाने में पसंद है, उन्हें कौन सा कलर पसंद है, उन्हें क्या चीज़ पसंद आएगी, उन्हें क्या चीज़ नहीं पसंद आएगी। तो काफ़ी कुछ आप जानते होंगे अपने पर्सन के बारे में।
कि अगर वो गुस्सा हो जाते हैं तो उन्हें कैसे मनाना है, अगर वो बहुत ज़्यादा किसी प्रॉब्लम में है तो उन्हें उस प्रॉब्लम से कैसे निकालना है, उनसे कैसी बात कब करनी है, कैसी बात कब नहीं करनी है। तो डियर, आप अपने पर्सन के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। तो आपके पर्सन यही आपसे बोलना चाहते हैं कि जितना आप हमें जानते हो उतना मुझे कोई नहीं जानता। लोग जानने का दावा ज़रूर करते हैं लेकिन जानता कोई नहीं है, क्योंकि आपके पर्सन अगर आपसे अपनी तकलीफ़ भी छुपाने की कोशिश करते हैं कि आपको ना बताएं, आपसे ये बात छुपा लें, तो भी आप जान जाते हैं। आप उनसे बार-बार पूछते होंगे क्या बात हो गई, क्या बात है, सच बात बताओ, बात क्या है। तो डियर, आप अपने पर्सन के बात करने के तरीके से भी, उन्हें देख करके भी उनके बारे में जान लेते हैं कि उनके दिल में क्या चल रहा है, उनके दिमाग में क्या है। तो आपके पर्सन आपसे यही बोलना चाहते हैं कि लोग हमें जानने का दावा करते हैं लेकिन उतना जानता कोई नहीं है जितना आप हमें जानते हो, दूर रह कर के भी। तो वो आपसे ये भी बोलना चाहते हैं कि आप कभी दूर मत जाना। कुछ लोगों के पर्सन उनसे बोलते भी होंगे कि आप कभी उनकी लाइफ से दूर मत होना, परिस्थिति कोई भी हो लेकिन आप उनसे कभी भी दूर मत जाना, क्योंकि वो आपको कभी खोना नहीं चाहते, किसी भी कीमत पे आपसे दूर नहीं होना चाहते हैं। वो आपको बहुत अच्छे से समझते हैं कि आप अगर एक बार उनसे बिछड़ गए तो फिर वो जी भी नहीं पाएंगे। उनकी ज़िंदगी में आप जितना प्यार करने वाला कभी कोई नहीं आया था, ना कभी कोई आएगा। उन्हें इस बात का अंदाज़ा बहुत अच्छे से है। उन्हें ऐसा लगता है कि आप उनके अच्छे कर्मों से मिले हो, कुछ उनके अच्छे कर्म होंगे जिसकी वजह से आप उन्हें मिले हो, गॉड गिफ्ट हो आप उनकी लाइफ में, वो ऐसा आपको मानते हैं। वो आपके बिना एक पल नहीं रह सकते। कुछ लोगों के पर्सन कहते भी होंगे कि जल्दी से शादी कर लो, दूर रहते हैं, लोगों के से डरते हैं। कुछ लोगों के पर्सन हो सकता है कि आपसे बोलते भी हों कि मैं आपके बिना रह नहीं सकती या मैं आपके बिना रह नहीं सकता। कोई भी परिस्थिति हो, आप मुझे छोड़कर कभी जाना नहीं। मुझसे कितनी ही बड़ी गलती हो जाए, मुझे डांट लेना, मुझसे नाराज़ हो जाना, लेकिन मुझसे दूर कभी मत होना, क्योंकि मैं आपको कभी खोना नहीं चाहता। अपनी छोटी सी गलती की वजह से भी आपको कभी कोई दुख नहीं देना चाहता। कुछ लोगों के पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं और आपसे हो सकता है कि कुछ लोगों के पर्सन ये बात बोल भी रहे हों कि वो आपसे शादी करना चाहते हैं। आप किसी वजह से उनसे शादी नहीं अभी कर रहे होंगे, आप थोड़ा सा कह रहे होंगे इंतज़ार करो, अभी नहीं कर सकते, या फिर आपको ऐसा लगता होगा कि आपकी फैमिली नहीं मानेगी या फिर आपकी फैमिली नहीं मान रही होगी, जिसकी वजह से आपकी शादी अभी रुकी होगी। आप लोग शादी के बारे में बात कर रहे होंगे लेकिन अभी आप शादी कर नहीं सकते।
तो डियर, आपके पर्सन आपके साथ शादी करना चाहते हैं और आप भी अपने पर्सन के साथ शादी करना चाहते हैं, क्योंकि आप भी उनसे बहुत प्यार करते हैं। ऐसा नहीं है कि ये एक तरफा प्यार है, ये दोनों तरफ से बहुत ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। डियर, आप भी अपने पर्सन से बहुत प्यार करते हैं और आपके पर्सन भी आपसे बहुत प्यार करते हैं। कुछ लोग ये ट्विन सोल जर्नी में भी हो सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा मेडिटेशन किया हो, मैनिफेस्ट किया हो, पहले शायद उनके पर्सन कम समझते हो और अब उन्हें समझने लगे हैं, और कुछ लोग ये सोलमेट हो सकते हैं। तो डियर, आपके पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं, जितना वो अभी तक आपसे बोल नहीं रहे थे उससे ज़्यादा आपसे वो प्यार करते हैं और वो आपसे बहुत जल्द शादी करना चाहते हैं। इस बारे में अगर आपसे बात नहीं कर रहे हैं तो बहुत जल्द वो आपसे बात करेंगे कि वो आपसे शादी करना चाहते हैं, आपके साथ पूरी ज़िंदगी जीना चाहते हैं। उनकी पूरी खुशियाँ ही आपके साथ हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि अगर आप उनकी लाइफ में आ जाओ तो उनकी लाइफ में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी, उनकी ज़िंदगी में ढेर सारी खुशियाँ होंगी, उन्हें किसी की ज़रूरत नहीं होगी। तो डियर, आपके पर्सन आपके साथ शादी करना चाहते हैं, आपसे बहुत जल्दी बोलेंगे अगर नहीं बोला होगा तो। और कुछ लोग ऐसे हैं जो वो भी चाहते हैं शादी करना, लेकिन उनकी फैमिली नहीं मान रही होगी या तो फिर आपके पर्सन की फैमिली नहीं मान रही होगी। इस वजह से आपके पर्सन अभी आपसे कुछ नहीं बोल रहे होंगे, लेकिन उन्होंने दिल दिमाग में सोच रखा है कि अभी फैमिली को मना रहे हैं, अगर नहीं मानती है तो फिर हम शादी अपनी मर्ज़ी से करेंगे। समझ रहे हैं कैसे? पहले तो फैमिली मान जाएगी तो अच्छे से शादी, वरना फिर भाग के शादी करेंगे या तो फिर कोर्ट मैरिज करेंगे। ठीक है, इस तरह से आपके पर्सन अपने दिल दिमाग में सोच रहे हैं कि फैमिली मानती है तो ठीक है, नहीं मानती है तो ठीक है, मगर शादी तो हमें करना ही है। अगर आपकी फैमिली नहीं मान रही होगी तो वो आपसे बोलने वाले होंगे कि आपकी फैमिली नहीं मान रही है तो क्या हुआ, पर शादी तो करनी है, आप उनके साथ भाग चलो या आप उनके साथ भाग जाओ। इस तरह से मतलब वो आपसे बोलने वाले हैं। आपके पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं, लेकिन आपकी फैमिली नहीं मान रही होगी या आपके पर्सन की फैमिली नहीं मान रही होगी, जिसकी वजह से उनके दिल दिमाग में बहुत सारे ख्याल आ रहे हैं और वो सारे ख्याल वो आपसे बहुत जल्द हो सकता है बोलेंगे कि उनके दिल दिमाग में क्या-क्या चल रहा है, कैसे कैसे शादी की प्लानिंग्स कर रहे हैं वो। ठीक है, तो वो आपसे शादी करना चाहते हैं किसी भी स्थिति में, कितनी भी कोशिश कर ले लोग शादी आपकी ना कराने के लिए, लेकिन वो आपसे शादी करेंगे ज़रूर। और आप भी अगर उनका सपोर्ट करेंगे तो उनको कोई रोक नहीं सकता। किसी की इतनी हिम्मत नहीं है कि आपकी शादी आपके पर्सन से होने के लिए रोक लगा सके, अगर आप भी अपने पर्सन का सपोर्ट करते हैं तो। क्योंकि आपके पर्सन तो हर किसी से लड़ने के लिए तैयार है। वो तो सोच रहे हैं कि साथ जिएंगे साथ मरेंगे, जो होगा वो देखा जाएगा, साथ मगर रहेंगे। तो डियर, अगर आप भी उनका सपोर्ट करते हैं या फिर आप अपने पर्सन से शादी करने के बारे में बोल रहे होंगे लेकिन वो सोच रहे होंगे, तो आपने ये सोच रखा होगा।
कि साथ जिएंगे, साथ रहेंगे, कोई भी परिस्थिति हो साथ लड़ेंगे उससे। तो डियर, हो सकता है कि आपने ऐसी बातें सोच रखी हो और आप अपने पर्सन से ये बातें बोलना चाहते हो। तो आप दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और आप दोनों एक दूसरे के साथ ही जीना चाहते हैं। आप दोनों का सोलमेट कनेक्शन है स्ट्रॉन्ग। कुछ लोगों से अगर सोलमेट कनेक्शन मैच होते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप सोलमेट जर्नी में हैं या ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं। तो डियर, आप हमेशा पॉजिटिव रहिए, आप जो चाहते हैं आप उसे मैनिफेस्ट करिए, आपको वो ज़रूर मिलेगा। हो सकता है कि कुछ लोगों की फैमिली ना मान रही हो उस रिश्ते के लिए और आपके पर्सन की फैमिली मान गई हो, या फिर आपके पर्सन आपसे बोल रहे हो और आप ही पीछे हट रहे हो। तो आप सोच रहे हैं कि आपकी फैमिली मान जाए, क्योंकि आप अपनी फैमिली की मर्ज़ी से शादी करना चाहते हैं। आप ऐसे भागकर या कोर्ट मैरिज नहीं करना चाहते, आप अपनी फैमिली की मर्ज़ी से शादी करना चाहते हैं। इसलिए आप बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में हैं कि क्या करें क्या ना करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि आप दोनों के साथ जीना चाहते हैं, दोनों की मर्ज़ी चाहते हैं, अपने पर्सन की भी मर्ज़ी चाहते हैं कि उनके साथ जीना चाहते हैं आप, और अपनी फैमिली की भी मर्ज़ी चाहते हैं अपने रिश्ते के लिए, ताकि आपकी फैमिली भी खुश रहे आपके रिश्ते से। तो डियर, आप ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, आप पॉजिटिव रहिए। आप हमेशा पॉजिटिव सोचिए। जितना ज़्यादा आप पॉजिटिव सोचेंगे, जितना ज़्यादा आप मैनिफेस्ट करेंगे पॉजिटिव तरीके से, उतनी जल्दी आपका रिश्ता एक्सेप्ट होगा, आपकी फैमिली आपके रिश्ते के लिए मान जाएगी, क्योंकि आप बहुत पॉजिटिव सोल हो। आप कभी किसी के साथ कभी बुरा करते नहीं हैं, आप हमेशा हर किसी के साथ अच्छा करने की कोशिश करते हैं। क्यों ना उससे आपकी लड़ाई भी हो गई हो, वो आपसे बहुत चिढ़ता हो, वो आपको अपना दुश्मन मानता हो, अगर उसे भी आपकी हेल्प की ज़रूरत पड़ती है, उसे भी आपकी मदद की ज़रूरत पड़ती है, तो आप उसकी मदद ज़रूर करते हैं, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा ही प्योर सोल हो, बहुत ज़्यादा ही। आपसे कभी किसी का दर्द देखा नहीं जाता, आप सॉफ्ट हार्ट हो। डियर, आप इतनी पॉजिटिव सोल हो कि आपके साथ कभी कुछ बुरा हो नहीं सकता, आपके साथ कभी कुछ गलत नहीं हो सकता। आप जो चाहते हो वो सब आपको मिलेगा। एंजल्स, ईश्वर आपके साथ भी होंगे। कुछ लोगों को 101 बहुत दिख रहा होगा, कुछ लोगों को ट्रिपल टू या ट्रिपल थ्री बहुत दिख रहा होगा। तो डियर, अगर आपको ये साइन दिख रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि आपके लिए पॉजिटिव होगा। आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिलेगा। और आपके लिए एंजल्स का यही मैसेज है कि आप पॉजिटिव रहिए, मेडिटेशन करिए, मैनिफेस्ट करिए, आप जो चाहते हैं वो आपको ज़रूर मिलेगा। लेकिन आप हमेशा पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव होकर के मैनिफेस्ट करिए, जो भी आप चाहते हैं वो आपको ज़रूर मिलेगा।
और जो आपकी फैमिली नहीं मान रही है, आपको बहुत टेंशन हो रही है, वो भी आपकी टेंशन बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी और आप अपने पर्सन के साथ बहुत खुश रहेंगे। आपकी शादी आपके पर्सन से ज़रूर होगी। अगर आप चाहते हैं, स्ट्रॉन्ग तरीके से एक्शन लेते हैं, बात करते हैं, अपने पर्सन का सपोर्ट करते हैं, तो आपकी शादी बहुत जल्द हो सकती है। ठीक है, आप अपना ध्यान ज़रूर रखिए, आप अपना ध्यान रखिए और अपने अपनों का ध्यान रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल ध्यान मत दीजिए और हमेशा पॉजिटिव रहिए, नेगेटिव बिल्कुल मत होइए। परिस्थिति कोई भी हो, क्योंकि परिस्थितियाँ हमेशा बदलती रहती हैं, एक जैसी परिस्थिति कभी नहीं रहती है। कभी सुख तो कभी दुख, कभी दुख तो कभी सुख। तो डियर, हमेशा परिस्थिति बदलती रहती है, इसलिए आप हमेशा पॉजिटिव रहिए, नेगेटिव बिल्कुल मत होइए। आप जो चाहते हैं आप उसे मैनिफेस्ट करिए, वो आपको ज़रूर मिलेगा। और कौन क्या कहता है इस बारे में ज़्यादा ध्यान मत दिया करिए, क्योंकि लोगों का काम ही कहना होता है। आप वो करिए जो आपका दिल और दिमाग कहता है। ठीक है, आपसे हमारी रीडिंग कितनी मैच हुई है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं, आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। जय श्री कृष्णा। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual love222 में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं कि आपकी जो भी विषय है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। डियर, wo apse Kya bolna chahte hai, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं? वो आपसे ये बोलना चाहते हैं कि वो आपको बहुत पसंद करते हैं, ये Apke Crush हो सकते हैं। वो आपसे I like you या I love you बोलना चाहते हैं। वो आपसे अपने दिल की बात बोलना चाहते हैं कि आप हमेशा हमारे दिल और दिमाग में ही रहते हो, आप कभी हमारे दिल से दूर होते नहीं हो। दिल आपको कभी खुद से दूर नहीं करता, वो आपसे बहुत प्यार करते हैं। ये Apke Crush भी हो सकते हैं, ये आपके करंट पार्टनर भी हो सकते हैं। ठीक है, तो डियर, ये आपको बहुत पसंद करते हैं, बहुत जल्द आपसे अपने दिल की बात बोलने वाले हैं। हो सकता है कि अभी तक इन्होंने आपसे अपने दिल की बात ना बोली हो, आपको प्रपोज ना किया हो, तो ये बहुत जल्द आपसे अपने दिल की बात बोलने वाले हैं कि आप उन्हें बहुत पसंद करते हो और वो भी आपको बहुत पसंद करते हो, तो वो आपसे अब अपने दिल की बात बोलने वाले हैं बहुत जल्द, क्योंकि आप उन्हें बहुत पसंद हो। वो आपको देख करके जैसे सुकून से भर जाते हैं। तो डियर, वो आपसे बहुत जल्द अपने दिल की बात बोलने वाले हैं।
डियर, इसमें कुछ लोगों की फैमिली है जो उन्हें बहुत मिस कर रही है। डियर, कुछ लोगों की एनर्जी ऐसी निकली है कि उनकी फैमिली उन्हें बहुत मिस कर रही है। वो उनसे ये बोलना चाहती है कि एक बार मिलने आ जाओ, या तो फिर आप दूर रहते होंगे या फिर आपकी फैमिली आपसे दूर रहती होगी। तो डियर, आप अपनी फैमिली के साथ अगर नहीं रहते हैं या नहीं रहती हैं तो आपकी फैमिली आपसे मिलने के बारे में बोलना चाहती है। आपकी फैमिली आपसे मिलना चाहती है, आपसे कहना चाहती है कि आपको देखे बिना कितना टाइम हो गया, आपसे फेस टू फेस बात किए कितना टाइम हो गया। वो आपके साथ बैठकर बातें करना चाहती है, वो आपसे मिलना चाहती है। आपकी फैमिली आपको बहुत मिस कर रही है, बहुत ज़्यादा ही सैड एनर्जी में आपकी फैमिली है। आपकी बात होती होगी या फिर कुछ लोगों की बात नहीं होती होगी, हो सकता है किसी वजह से नाराज़गी भी हो। तो डियर, अगर आपकी आपकी फैमिली से बात होती है तो भी आपकी फैमिली आपको बहुत मिस कर रही है, आपको देखना चाहती है, आपसे मिलना चाहती है। और जिनकी फैमिली से नाराज़गी चल रही है तो डियर, आपकी फैमिली भी आपको बहुत मिस कर रही है। जब आप उनसे मिलोगे तो वो आपसे मिल करके बहुत कुछ बोलना चाहती है। आपकी फैमिली आपसे बहुत बातें करना चाहती है, आपको बहुत मिस कर रही है। कुछ लोगों की फैमिली है जिनकी एनर्जी इसमें आई है कि वो उन्हें बहुत मिस कर रहे हैं, वो उनसे बोलना चाहते हैं। आपके बिना आपकी फैमिली का दिल दिमाग काम नहीं कर रहा है, उन्हें अब आपकी बहुत याद आ रही है, वो बहुत मिस कर रहे हैं आपको। वो आपसे ये बोलना चाहते हैं कि नज़रों से कितना ही दूर हो जाओ लेकिन दिल से कभी दूर नहीं जाते हो। ये दिल है जो आज भी चाहता है और बहुत मिस कर रहा है। तो डियर, अगर आपकी फैमिली की आपसे छोटी मोटी नोकझोंक हो गई हो और आप दोनों एक दूसरे से नाराज़ हो या आपकी फैमिली आपसे नाराज़ हो, अगर आपकी फैमिली आपके से बात नहीं कर रही तो डियर, अगर आपको लगता है कि आप बात कर सकते हैं तो आप उनसे एक बार बात ज़रूर करिए। हो सके तो आप अपने फैमिली से मिलने जाइए, क्योंकि आपकी फैमिली आपको बहुत मिस कर रही है और आपसे अपने दिल की बात करना चाहते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनका बहुत टाइम से नो कांटेक्ट हो गया है अपने पर्सन से, और उनके पर्सन उनसे ये बोलना चाहते हैं, यादें जो है ना वो पीछा नहीं छोड़ रही हैं, वो साथ चल रही हैं। जितनी भी कोशिश कर लें इन यादों से पीछा छुड़ाने की, लेकिन यादें हैं जो पीछा नहीं छोड़ रही हैं और अब तो कुछ ज़्यादा ही याद आने लगी हैं। तो डियर, कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा मेडिटेशन कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, अपने पर्सन को लव वाइब्रेशन भेज रहे हैं। तो डियर, जितना ज़्यादा आप अपने पर्सन को लव वाइब्रेशन भेजते हैं उतना ज़्यादा ही आपके लिए अच्छा होता है, उतना ज़्यादा ही आपके लिए अच्छा होता है अगर आप मेडिटेशन करते हैं। तो डियर, आपकी उनकी जो बातें हैं, जो यादें हैं, वो उनका पीछा नहीं छोड़ रही हैं, वो आपको बहुत मिस कर रहे हैं। अब वो बहुत मिस कर रहे हैं। उनकी लाइफ में ऐसा नहीं है कि कोई नहीं है, उनकी लाइफ में है, थर्ड पार्टी है जिसकी वजह से वो दूर हुए आपसे। कुछ लोगों के पर्सन हैं जिनकी लाइफ में थर्ड पार्टी है जिसकी वजह से वो आपसे दूर हुए, लेकिन फिर भी आपके पर्सन को आपकी याद आती है। जितना ज़्यादा ही वो उससे बात करते हैं या वो उससे बात करती है, ठीक है, फिर भी वो बहुत ज़्यादा ही आपको याद करते हैं। छोटी-छोटी बातों में उन्हें आपकी याद आ जाती है। जैसे आपके ऊपर कभी गुस्सा दिखा दिया, आपको कुछ भी बोल दिया, आपने उसको ज़्यादा सोचा नहीं, आपने उल्टा सीधा नहीं बोला, मतलब आपने उसका जवाब उसी तरह से नहीं दिया, आप उन्हें बहुत समझते थे। तो डियर उसी तरह से आपके पर्सन को आपकी बहुत याद आ रही है। कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो अपने पर्सन को बहुत कॉल मैसेज कर रहे थे, लेकिन उनके पर्सन उन्हें कोई रिप्लाई नहीं दे रहे थे, उनसे बात नहीं कर रहे थे। लेकिन डियर जब से आपने मेडिटेशन करना शुरू किया है, लव वाइब्रेशन भेजना शुरू किया है, तब से आपके पर्सन को आपकी बहुत याद आ रही है। तो आप कॉल मैसेज ना करके जितना ज़्यादा हो सके आप मेडिटेशन करिए और ख़ुद को हील करिए, अपने पर्सन को लव वाइब्रेशन भेजिए। आपके कॉल मैसेज से ज़्यादा ये काम करेगा। आपके पर्सन आपको दिखाएंगे नहीं आज आपने मेडिटेशन किया, आज आपने लव वाइब्रेशन भेजा तो आज ही आपके पर्सन आपके पास वापस आ जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। आप उन्हें मेडिटेशन करके हील करते रहिए, आप उन्हें लव वाइब्रेशन भेजते रहिए, आपके पर्सन आपके पास पॉजिटिव तरह से वापस आएंगे और आपको इस बात का एहसास भी होगा कि आपके पर्सन काफ़ी कुछ बदल चुके हैं। तो जो लोग मेडिटेशन कर रहे हैं, अपने पर्सन को हील कर रहे हैं, तो डियर आपके पर्सन को आपकी बहुत याद आ रही है और वो आपसे यही बोलना चाहते हैं कि यादें क्यों पीछा नहीं छोड़ रही हैं। हम लोग अलग तो हो गए, नो कांटेक्ट में हो गए, वो आपको छोड़ चुके हैं, लेकिन यादें पीछा नहीं छोड़ रही हैं। आज भी वो बातें पीछा नहीं छोड़ रही हैं। जैसे पहले आप उनकी बहुत केयर करते थे, उनके हाल चाल पूछते रहते थे, वो क्या कर रहे हैं, खाना खाया कि नहीं खाया, वो कहाँ है, कैसे है, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, आप उनकी बहुत केयर करते थे, आप उनसे पूछते रहते थे कि ठीक है कि नहीं ठीक है। तो डियर अब उन्हें इस छोटी-छोटी बातों को याद आ रही है। उस टाइम वो आपसे बहुत गुस्सा करते होंगे, क्या मतलब है, क्यों पूछ रहे हो, क्या है, जो भी है, तो वो आपसे बहुत गुस्सा करते होंगे। लेकिन अब उन्हें इस बात का एहसास हो रहा है कि एक आप ही हो जो उनके हालचाल पूछते हो, एक आप ही ऐसे इंसान थे उनकी ज़िंदगी में जिसे कद्र थी उनकी, एक आप ही ऐसे थे कि वो कैसे हैं कैसे नहीं है उससे आपको फ़र्क पड़ता था। ऐसा अब उनकी ज़िंदगी में कोई नहीं है जिसे उनके सही होने से या गलत होने से कोई फ़र्क पड़ता हो, वो सही है या नहीं सही है उससे कोई फ़र्क पड़ता हो। एक आप ही थे खाने पीने के बारे में उनके बारे में पूछते रहते थे, अब उनसे कोई पूछने वाला नहीं है। तो उन्हें अब उस बात का एहसास हो रहा है कि वो ज़िंदा है या नहीं है, वो ठीक है या नहीं है, उनसे कोई पूछने वाला नहीं है, उनने खाना खाया या नहीं खाया कोई पूछने वाला नहीं है। अब उन्हें ये छोटी-छोटी बातें बहुत याद आ रही हैं, बहुत ज़्यादा ही याद आ रही हैं। तो वो आपसे यही बोलना चाहते हैं कि आप जितना उन्हें समझते हो उतना उन्हें कोई समझता नहीं है।
अब उन्हें आपके प्यार का एहसास हो चुका है। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुके हैं और फिर भी वो उनसे प्यार करते हैं, फिर भी वो उनको बहुत पसंद करते हैं, बहुत चाहते हैं, उनके बारे में आज भी वो सोचते हैं, बात नहीं होती है फिर भी वो टाइम पे ये सोचते हैं कि उसने खाना खाया होगा या नहीं खाया होगा, वो ठीक होगा या नहीं ठीक होगा। अगर कभी-कभी अचानक से आपको घबराहट फील होने लगती होगी, अच्छा नहीं लगता होगा, बहुत ज़्यादा सैड फील होता होगा, तो आपको तुरंत दिल दिमाग में आता होगा कि वो ठीक है या नहीं ठीक है। तो डियर, आपकी ये वाइब उन तक पहुंच जाती है। ये भी आपसे बोलना चाहते हैं कि आप पूछने के लिए नहीं हो, लेकिन उस वक्त आपकी याद आ जाती है उन्हें। उन्हें ये महसूस हो जाता है कि अभी आपसे बात होती तो आप पूछते उनसे, इस टाइम ऐसा बोलते, इस टाइम आप ये बोलते। वो अब आपकी बातों को याद करते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी शादी हो चुकी है, लाइफ में आगे बढ़ चुके हैं और उन्होंने सोचा कि कोई फ़ायदा नहीं है इंतज़ार करने से, आपके पर्सन आपके पास वापस नहीं आएंगे, आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ गए होंगे या फिर मजबूरी की वजह से आपको बढ़ना पड़ा होगा, क्योंकि आपकी फैमिली ने कहीं आपकी शादी करा दी होगी और आपको मजबूरी में करना पड़ा होगा। तो डियर, अगर आपकी शादी हो गई है और वो Apke bare me Kya soch rhe h, wo apse Kya bolna chahte hai, तो वो आपसे ये बोलना चाहते हैं कि आप उनकी ज़िंदगी में स्पेशल हो। अब उन्हें देर से एहसास हुआ है कि वो आपको समझ नहीं पाए हैं। अगर आप उन्हें कभी मिलोगे ना तो वो आपसे अपनी गलती के लिए एक माफ़ी ज़रूर मांगेंगे और अपनी गलती पे उन्हें बहुत बड़ा पछतावा है कि वो आपको खो दिए हैं, कि आपको चाह करके भी अब पा नहीं सकते हैं। उन्हें इस बात का बहुत अच्छे से पछतावा है। और जिनकी शादी नहीं हुई है तो डियर, वो आपकी लाइफ में वापस आएंगे और आपसे अपनी गलती के लिए माफ़ी मांगेंगे और ये गलतियाँ दोबारा नहीं करेंगे, क्योंकि अब उन्हें इस बात का एहसास हो चुका है कि वो जो छोटी-छोटी बातें जो मुझे बुरी लगती थी, मुझे गुस्सा दिलाती थी, उन्हें वो बातें उस टाइम पसंद नहीं होती थी। उन्हें ये लगता था कि मेरे लाइफ में कुछ ज़्यादा ही इंटरफेयर करते हैं, कि इन्हें बताओ कहाँ जा रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, क्या कर रहे हैं। मतलब उनको उस वक्त बहुत ये बातें आपकी बुरी लगती थी। आप उनसे पूछते थे, उन्हें अच्छा फील नहीं होता था, गुस्सा आता था कि आप वो क्या कर रहे हैं वो आपको बताना ज़रूरी नहीं समझते थे, वो कैसे हैं वो आपको बताना ज़रूरी नहीं समझते थे और आप उनसे पूछते थे। तो डियर, अब उन्हें इस बात का एहसास हो रहा है कि अब उनसे कोई पूछने वाला नहीं रह गया है। वो देर से वो क्या कर रहे क्या नहीं कर रहे, वो सही है या नहीं सही है, अब उन्हें इस बात का बहुत एहसास हो रहा है कि आप उनकी ज़िंदगी में कितने स्पेशल हो।
वो आपसे अपनी गलती के लिए माफ़ी मांगेंगे और आपके पास वापस आएंगे। अगर आपकी शादी नहीं हुई है, आप उनका इंतज़ार कर रहे हैं, तो वो आपके पास बहुत जल्द आने वाले हैं और वो आपसे अपनी गलती के लिए माफ़ी मांगने वाले हैं। वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, जितना पहले नहीं करते थे उससे ज़्यादा आप आपसे प्यार करने लगे हैं, क्योंकि अब उन्हें आपकी कद्र का एहसास हो चुका है। अगर आप मेडिटेशन कर रहे हैं तो डियर आप मेडिटेशन करते रहिए और हमेशा पॉजिटिव रहिए। और कुछ लोगों के पर्सन हैं जो उन्हें कॉल मैसेज का जवाब नहीं देते हैं, लेकिन फिर भी वो सोचते हैं कि शायद हम एक बार कॉल कर लें, शायद हम एक बार मैसेज कर लें। तो डियर आप कॉल मैसेज करके खुद को मत गिराइए, खुद से भी तो प्यार करिए। जब तक आप सेल्फ लव नहीं करेंगे तब तक आप खुद को कैसे समझ पाएंगे। पहले आप खुद से प्यार करिए, सेल्फ लव करिए, उसके बाद आप किसी और से प्यार करिए इतना, ठीक है। आप इतनी कॉल मैसेज मत करिए अगर आपके पर्सन आपको जवाब नहीं दे रहे हैं। आप अगर उन्हें पाना चाहते हैं तो आप मेडिटेशन करिए, लव वाइब्रेशन भेजिए, आप उन्हें पॉजिटिव तरह से महसूस करने की कोशिश करिए कि वो आपके पास ही हैं, वो आपसे दूर नहीं है। आप जितना हो सके उनके बारे में पॉजिटिव सोचिए, उनकी बातें पॉजिटिव सोचिए। जैसे आपके साथ नेगेटिव थे, आपको उल्टा सीधा बोलते थे, आपको समझते नहीं थे, वो सब बातें आप छोड़ दीजिए। अगर आप उन्हें पॉजिटिव तरह से अपनी ज़िंदगी में पाना चाहते हैं तो आप उनके बारे में पॉजिटिव सोचिए, वो आपके पास वापस आएंगे बहुत जल्द। आप अपना ध्यान रखिए और अपने अपनों का ध्यान रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल ध्यान मत दीजिए और हमेशा पॉजिटिव रहिए, नेगेटिव बिल्कुल मत होइए। आपसे हमारी रीडिंग कितनी मैच हुई है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं और आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। जय श्री कृष्णा।